हलो बच्चों, आपका तच्छा दस्म स्वागत है, मैं अजनारा है, नानिरेंटी डेवी शर्ष्टी विज्यानिकेता निंटर काले जिराजा पोक्रयागरा से, मैं आज आपको हिंदी पढ़ाने जा रहे हूँ, और हिंदी में आपको वताएं लेकि हिंदी कदे का अब को और हिंदी कदे के विखाष को कया है, उसे विखाष को रूक में उसे अपने मन के भाउंत था विचारों को अव्यत करने के लिए व्याकरण समझत वह रचना जो छंदों के बंधर से मुक्त होती है उसे हम गद्य करते हैं और पद्य से गद्य है तो पद्य में लै और चंद के बंधर जिसमें लगे होती है जो कि थाव प्रधान तथा लै और चंद बद्य होता है उसे हम पद्य करते हैं आप हम बताएं जिया को कि हिंदी में खड़ी बोली गद्य के विकास को कितने भावों में बाटा गया है तो हिंदी में खड़ी बोली गद्य के विकास को छै वावों में बाटा गया है लेखीन थोड़ा से इसकी पाज़ना कि इसका विकास सहागा हुआ था तो हिंदी में खड़ी बोली गद्य का उद्भव सर्सायनी या भ्रंज के उतरी रूप में हुआ इसका छेत्रिक देरागून का मैदानी भाग तिल्ली मेरड रामखु मुरादाबाद है खड़ी बोली गद्य का विकास को मुख्य रूप से हम निम्रकित भागों में बाढ सकते हैं जिनकी समय सीमा आपके सामने है और हम एक-एक का नाम बताते हूं इसके बाद आपका दूसरा आता है भार्तेंदो यूग भार्तेंदो उमनित्चन्द के नाम पे भार्तेंदो यूग पढ़ा है और 1868 से 1900 इसकी तक इनकी समय सीमा है इसके बाद हमारा पिस्टा आता है दिवेधियू, अचार्या, महाभी प्रशादिवेधि के नाम से हमारा दिवेधियू उपड़ा है, जोकि उन्होंने सौर्टीं पत्रिका का शम्पादन भी किया है, जिनकी समय सिमा उन्मी सो से उन्मी सो बीस इसमी तक मानी जाती है। इनकी समयशिमा क्या है? उन्मी सो से उन्मी सो बीस इसमी तक इनकी समयशिमा है. अब इसके बाद मारा आता है सुक्लियू. शुक्लियू कुम्छावादे उनके नाम से भी जानते हैं. और इनकी समयशिमा उन्मी सो उन्मी सो आठी सिस्वी तक उनका समयशिमा है. इसके बाद अब थोड़ा से बताएंगे आपको कि भारति इंदु यूग में हमारे कहुं से कभी आए और इंकी रचना कैशी हुई खड़ी बोली गद के दर्शन प्रखम दर्शन अकपर के तरवाई कभी कंगो लारा रचित चंद छंद बर्लंग की महिमां 1547 भी नाम ग्रण्थ में होते हैं राम प्रशाद मिलंजनी ने हासायोग वालशिष्ट नामत रचना खड़ी बोली में रिखी जिसे खड़ी बोली का प्रखम दर्ख कहा जाता है हिंदी के विधास में सार प्रखम पोर्ट-गिलियम कालेज का गत्ता का इरोदार रहा इसके आचार ये जान गिल प्राइट्स में भार्ती भासाओं का द्या दिया इस इंडिया कंपनी के प्रसाश्कों को हिंदी सिखाने के लिए उन्होंने एक ब्याकरा और एक सब्धकोष्की रचना की इसके बार आप मताते हैं मारतेंदु यूग जिनकी समय शीमा 1868 से 1922 तक मानी जाती है मारतेंदु यूग के हमारे जो मारतेंदु यूग एका नाम भारतेंदु हरसंत के नाम पे इनका पड़ा है इसके बादा अधा हमारा दिवेदीू यूग दप्धि यूग उन्हिस माग्र सुधार काूधि इसके बाद हमारा आता है शुक्रयू उंच्हावादियत के नाम से जाना जाता है और इसके बाद हमारा अंती माता है शुक्रयूत्तर विव्या जितनों पड़त्वान उतके नाम से जानते हैं जो कि उन्टी सो साथारी से अब तक के इनकी समय सीमा है आप लोग आप गद्या और पद्य में अंतर लिखेंगे और जितने यूग अमंगी फाइन है इसके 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 लिखेंगे और लिख करके इंको याद भी करेंगे अलबार आप